असलाम विल्कुम जी स्टुडेंट्स आज की वीडियो में हैं अकाउंटिंग आइकाम पार्ट टू के चप्टर नमबर फॉर का क्वेस्टन नमबर वान जो है वो साल्व करेंगे तो क्वेस्टन में हमें कहा गया है कि स्वेह लिमिट्ट कंपनी है जिसका अथुराइज कैपिडल है और उसको डिवाइट किया गया है फॉर लैक आड़िनरी शेर से और एक शेर की वैल्यो जा है वो टैन रूपीस है तैन कहा गया कि हम फास जुलाइज तो थाजन सिक्स्टीन कंपनी ने टू लैक जो है और इशू किये है जर्नल पबलिक को फार सब्क्रिप्शन एड पार वैल्यो बच्चो शेर इशू करने के तीन तरीके होते एक एड पार जैनि कि जितने मालियत का शेर था उसी मालियत का इशू किया गया फार एक जबल 10 रूपीज का शेर है तो उसको 9 रूपीज में इशू कर दिया जाएगा तेसरी जो काइंड है एड प्रेमियम की है इसका मतलब यह है कि जो शेर की वैल्यो थी उससे जएदा प्रेमियम पे इशू किया गया फार एक्सपल 10 रुपीज का अगर शेर है और कंपनी 11 रुपीज पे इशू कर रही है तो एक रुपया जो वो प्रिमियम उस पे चार्ज कर रही है तो यहां पे जो 2 लग शेर इशू किये गए हैं वो एड पारें के 10 रुपेज का शेर है तो उसी प्राइस पे इशू किया गया है सब्क्रिप्शन डेट जो फिक्स की गया है वो 15 जूलाई है अप्लिकेशन जितनी रिसीव हुए है वो 2 लग ही है तो यहां पे नहीं अवर सब्क्रिप्शन हुए है और नहीं अंडर सब्क्रिप्शन जितनी सब्क्रिप्शन रिसीव करनी थी जितनी अप्लिकेशन रिक्वाइड थी उतनी ही अप्लिकेशन जो यह कंपनी को रिसीव हुगी है शेयर अलाट कर दिये गें 31 जुलाई 2016 को कुस्टिन की रिक्वार्मेंट ये है कि हमने जर्नल इंट्रीज पास करनी है और हमने इसका एफेक्ट शोग करना है बैलनस शीट में तो जर्नल इंट्रीज की तरफ चलते हैं सबसे पहले जो इंट्रीज होगी ये इंट्री होगी जब एफ्लिकेशन रिसीव हुई है कंपनी को तो ये कब सुब्क्रिप्शन की डेट है 15 जुलाई तो 15 जुलाई 2016 को एफ्लिकेशन रिसीव हुई है इसकी इंट्रीप पास करेंगे आरेट इडिसकास हो चुका है अलाट्मेट के मैथड में कि जिस बंदे ने भी जिन लोगों ने अप्लिकेशन जो है वो सब्मिट करवानी होती है वो बैंक में जो अप्लिकेशन सब्मिट करवाते हैं along with amount तो इंट्री हो जाएगी बैंक अकाउँट डेबिट क्यों लोगों ने company के bank account में application जमा कराई है यहां के bank के account में amount आ रही है bank increase हो रहा है bank का account तो asset है इसलिए इसको debit कर देंगे यहां पर अब company की liability एक बन जाएगी ordinary share application account इसको हम credit कर देंगे क्यों के bank account में जो पैसे आ रहे है इन ordinary share applications के against आ रहे है तो यह company की अब एक liability बन जाएगी है अब amount देखते है 2 lakh shares है और A की value पार पे issue करें तो 10 है multiply करेंगे तो हमारे पास value आ जाएगी अब इसकी narration क्या किया जा रहा है यहां पे अप्लिकेशन रसीव हो रही हैं along with money अप्लिकेशन रसीव हैं along with money shares कितने थे 2 lakh for 2 lakh shares at rupees 10 each एक share की जो value थी वो rupees 10 थी तो यह entry बचो जब भी application receive होगी यह entry हम नहीं करनी है bank का account debit हो रहा है bank के account हमारे company के account में पैसे आ रहे हैं और liability create हो जाएगी ordinary share application account के नाम से then अब share alert करने है company ने और already discuss हो चुका है कि जतनी application required थी उतनी ही application company को receive हुई है तो अपनी दे उतने share alert कर देने है alignment की date अगर हम देखते हैं तो 31st July है 31st July को यह entry हो जाएगी अब share alert करने के entry यह होगी यह जो liability company ने create की थी अब इसके against share alert कर दिएगे तो यह liability हतम हो रही है cross entry हो जाएगी credit हाँ तो debit कर देंगे ordinary share application account को application account इसी amount से क्योंकि इतनी ही जो है applications आई थी then अब यहां पे credit क्या करेंगे इस liability के against company के यह liability बन गिया ordinary share capital capital account क्योंकि जितनी application required थी उतनी ही application आई है यह amount हम credit में लिखनेंगे credit हो गया तो कोई over subscription और under subscription नहीं है तो जितनी अप्लिकेशन आई थी उतनी ही company ने allot कर दिये हैं इसकी narration हो जाएगी two lakh shares allotted to journal public तो सिर्फ यही दो entries होनी है बच्चों क्योंकि पहले entries हमने करनी है जो application जब received होती है तो दूसरी entry हमने वो share जो है allot कर दिये हैं जितने shares हमें required थे उतनी ही application आई है तो under या over subscription नहीं है तो सिर्फ यही दोनों entries हो जाएगी अब दूसरी requirement question की क्या है कि हमने show करना है इस entries के effect को balance sheet में तो balance sheet का performer already में ने draw कर दिया है इसमें जो हम इसको show कर देते हैं यहाँ वे बच्चों सबसे पहले authorized capital आ जाएगा authorized capital हमें already given है और कितने share है 4 lakh share है authorized capital के लिए at the rate of 10 each तो हमारे पास authorized capital की value आ जाएगी then authorized capital का कुछ हिस्था जो है company ने issue कर दिया है issued capital अब issue कितने किये हैं 2 lakh share at the rate of 10 जर्नल पब्लिक को तो add करेंगे multiply करेंगे तो वही value आ जाएगी जो journal entries में हमारे पास आ रहे हैं यहां पर assets increase हो रहा है इस entry में अगर देखें तो bank account bank account में पैसे आ रहे हैं तो bank asset increase हो यह आ जाएगी value दोनों side अब यह इसको हमने ignore कर देना है क्योंकि authorize का यह वाला हिसा हमने issue किया है तो यह total में आ जाएगे amount जो है हमारी दोनों side की equal आ जाएगी तो question number one third year student जिसमें हमने shares application receive करने की और share alert करने की interest पास की और देन इसका effect जो है हमने show किया है balance sheet में next video में मिशाला हम अपना question number two solve करेंगे thank you very much and Allah आफिस